हेमेटोलॉजी की क्लास में आपका स्वागत है। आज हम शुरू करने जा रहे हैं हिमेटोपोइसिस के बारे में। जानेंगे कि किस तरीके से जो हमारे ब्लड सेल्स हैं वो हमारे शरीर में बनते हैं, कैसे वो टूटते हैं, क्या उनका लाइफ प्रोसीजर रहता है। थोड़ा ब्रीफ, थोड़ा डिटेल में समझेंगे चीज़ों को और कोशिश करेंगे कि आपका ये लेक्चर है इंटरेस्टिंग रहे, आप इस पर लगातार पढ़ते रहें। स्टार्ट करने से पहले, हेमेटोपोइसिस शुरू करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन कि भाई हमारा सेल क्या होता है, एक बार इसको ब्रीफ कर लेते हैं। तो सेल जो है आपका unit structure of function of life है, यानी सबसे प्राइमरी बेसिक स्ट्रक्चर। अब बहुत सारे टाइप के सेल होते हैं, आपके मस्कुलर सेल हैं, आपके स्किन सेल्स हैं, आपके ऑर्गेनिक सेल्स हैं। तो ऐसे ही जो सेल आज हम पढ़ने जा रहे हैं हेमेटोपोइसिस के अंदर, वो हम ब्लड सेल के बारे में पढ़ने जा रहे हैं कि एक छोटा सा सेल जब ग्रो करता है तो उसके अंदर क्या कैपेबिलिटी, एबिलिटी होती है, और जैसे जैसे वो ग्रो करता जाता है, आगे बढ़ते जाता है, तो उसके अंदर क्या क्या एबिलिटी और कैपेबिलिटी आती रहती है, जिससे आपका जो फंक्शन है वो प्रॉपर हो पाता है। पहले पॉइंट पे आप देख रहे होगे neutrophil, eosinophil, basophil, monocyte, mast cell, dendritic cell, macrophage, erythrocyte, T lymphocyte, B lymphocyte, plasma cell, natural killing cells. ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ब्लड सेल्स ही होते हैं आपकी बॉडी में जो प्रेजेंट रहते हैं। और ये ब्लड सेल्स क्या करते हैं, हेल्प करते हैं आपको, आपके सेल्स जो हैं बॉडी में जो न्यूट्रिशन पहुंचाने में काम कर रहे हैं, जो फ्लो करने में हेल्प कर रहे हैं, ऑक्सीजन कैरिंग कर रहे हैं, आयरन कंटेंट कैरिंग कर रहे हैं, फॉलिक एसिड कंटेंट कैरी कर रहे हैं और अलग-अलग जगह पे सर्कुलेशन का काम फुलफिल कर रहे हैं। ये सारा काम किस तरीके से प्रॉपरली ये कर पाते हैं, ये सारा आज हम इसके अंदर में समझने वाले हैं। बात करें कि इसके अंदर हम क्या-क्या पढ़ेंगे, तो आपका हिमेटोपोइसिस क्या होता है उसके डेफिनेशन के बारे में जानेंगे। एनाटॉमी ऑफ हिमेटोपोइसिस, एनाटॉमी का मतलब है शेप, साइज वगैरह जो है आपका सेल्स का, वो देखेंगे कि किस तरीके से कौन से पार्ट पे क्या सेल ग्रो कर रहा है, क्या उसका साइज होता है, क्या वो उसकी फंक्शनिंग रहती है। पाथवे कैसा है, मतलब क्या पाथवे, पाथवे का मतलब है कि कैसे कैसे कहाँ कहाँ कौन कौन से ऑर्गन में जाके वो डेवलप हो रहा होता है सेल, वो सारी चीज़ें भी हम इसके अंदर में देखने वाले हैं। उसके बाद आपका स्पेसिफिक जो डिफ्रेंशिएशन ऑफ पाथवे है, मतलब जहाँ पे, हाँ जी, ग्रोथ है किस तरीके से होता है हेमेटोपोइसिस में। एक तो स्पेसिफिक आपका जो पाथवे है कैसे वहाँ जाने के बाद सेल एक सिंगल टाइप में ग्रो करता है और कैसे ब्लड सेल जो है वो फॉर्म हो रहे हैं ओवरऑल, इसका भी देखेंगे। इसी के साथ में आपको एक डायग्राम दिख जाएगा, यहाँ पे रेड बोन मैरो से जो सेल्स हैं वो बनना शुरू होते हैं और हेमेटोपोइटिक स्टेम सेल यानी H S C S short form में इस नाम से सेल जाने जाते हैं। फिर ये आगे फर्दर डिवाइड होते हैं red blood cell, white blood cell और प्लेटलेट में। ये तीन मेजर पार्ट के सेल में ये डिवाइड होते हुए आपको दिखाई देंगे। डेफिनेशन ऑफ हेमेटोपोइसिस की बात करें तो production of red blood cell, white blood cell and platelet, यानी ये जितने भी सेल फॉर्मेशन है इसको हम क्या कहते हैं, हिमेटोपोइसिस कहते हैं। हिमेटोपोइसिस का प्रोसेस क्या होता है, तो आपका बोन मैरो जो है वो इनिशियल स्टेज होता है। फिर आपका लीवर जो है वो डेवलपमेंट में हेल्प करता है। वहीं जो आपका जो छोटा बच्चा है वहाँ से क्या होगा कि आपका जो है लीवर है, किडनी है, यॉक सेक है, यहाँ से धीरे धीरे सेल कैसे बनना शुरू होता है, यानी जो मदर है उनके अवम में जब बच्चा पैदा होना शुरू होता है तो वहाँ से कैसे आपका हेमेटोपोइसिस प्रोसेस जो है वो शुरू होता है। फिर वो बोन की जो डेवलपमेंट है उसके साथ साथ में रेड ब्लड सेल की डेवलपमेंट किस तरीके से कोऑर्डिनेट करती है आपस में, वो सारी चीज़ें हम अब समझेंगे आगे। बात करते हैं एनाटॉमी ऑफ हेमेटोपोइसिस यानी स्ट्रक्चरल एनाटॉमी की। तो फर्स्ट जो आपका स्टेज है जहाँ पे आपका ट्रिमेस्टर, फर्स्ट ट्रिमेस्टर जो है, मतलब आप ऐसे समझ सकते हो कि जैसे first semester, second semester, first year, second year, third year आपका सेशन चलता है पढ़ाई का, ठीक है, या first semester, second semester, third semester, step by step. वैसे ही हमारा जो हेमेटोपोइसिस की एनाटॉमी यानी जहाँ पे सेल जो है वो डेवलप करता है वो कैसे करेगा, तो फर्स्ट ट्रिमेस्टर में आपका यॉक सेक यानी छोटा सा जो एक एग शेप का रहता है अवम में, उसको हम यॉक सेक कहते हैं। आप इमेज डायग्राम में भी देख सकते हो। फिर उसके बाद जो सेकंड ट्रिमेस्टर है वो आपका लिवर और स्प्लिन में जाता है डेवलपमेंट के लिए। थर्ड सेमेस्टर ट्रिमेस्टर जो है फिर आपका सेंट्रल पेरिफेरल स्केलेटन इस पार्ट पे ये मूव करता है। फिर एडल्टहुड आता है जिसमें आपका एक्सियल हो गया, स्केलेटन हो गया, वेर्टिब्रल हो गया, बॉडी के अलग अलग पार्ट हो गए, स्टर्नम हो गया, रिब्स हो गया, पेल्विस हो गया, ये सारा पार्ट जो है बोन का धीरे धीरे बनना शुरू होता है। यानी ये स्टेज है जहाँ पे अभी बोन जो है वो डेवलप होना शुरू होती है, उसके बाद जो आपका प्रोसेस है हिमेटोपोइसिस का वो शुरू होता है। यानी इनिशियल स्टेज पे सबसे पहले यॉक सैक बनेगा, ठीक है, जिसको हम एक छोटा सा कह सकते हो कि एग शेप्ड बेबी कह सकते हैं, ठीक है, बहुत छोटा सा होता है। उसके बाद फिर उसका लिवर बनता है, स्प्लिन बनता है, फिर सेंट्रल पार्ट बनता है, पेरिफेरल स्केलेटल बनना शुरू होता है, मतलब उसका जो बैक है, रीढ़ की हड्डी वगैरह, ये सब धीरे धीरे एक्सियल है, एक्सियल स्केलेटल है, वेर्टिब्रल है, वेर्टिब्रल बॉडीज़ हैं, स्टर्नम है, रिब्स है, पेल्विस है, ये सारा बनना शुरू होता है। और जब ये बन जाता है उसके बाद आपका हेमेटोपोइसिस की स्टेजेस जो है वो शुरू हो जाती है। फिर बात करते हैं हेमेटोपोइसिस में कि भाई ये किस तरीके से एक्सटेंड होता है। तो फिटल के अंदर जो छोटा बच्चा होता है उसके अंदर टाइम टू टाइम ये डिमांड के अकॉर्डिंगली, जैसे ब्लड सेल सब बनाना शुरू करना है तो वो डिमांड के अकॉर्डिंगली क्या होता है, एक्सटेंडेड हेमेटोपोइसिस यानी एमएफ का जो पार्ट है वो शुरू होता है, जिसे हम थैलेसीमिया के फेस में भी जानते हैं।
अब बात कर लेते हैं कि सेलुलर पाथवे यानी जो सेल है वो कैसे कैसे ग्रो करना शुरू करता है। तो अगर बात करें ओवरऑल सेल ग्रो की कि किस तरीके से आपका सेल सेलुलर जो है वो ऑर्गेनाइज किया जाता है, किस तरीके से Hematopoiesis जो है वो स्टार्ट होता है। तो सबसे पहले आपका पार्ट आता है स्टेम सेल का, ठीक है, उसके बाद प्रोजेनेटर सेल का आता है, फिर एक्सट्रैक्टर होना शुरू होता है, मतलब अलग-अलग पाथवे में मूव करना वो शुरू करते हैं। यहाँ पे जो डायग्राम है, यहाँ इसके हेल्प से हम लोग एक समझेंगे। सबसे पहले आपका multi potential haematopoietic stem cell, ठीक है, हीमोसाइटोब्लास्ट के नाम से भी ये जाना जाता है। ये आपका दो पार्ट में डिवाइड होता है और आफ्टर डिवीजन कुछ सेल जो हैं वो दोबारा से स्टेम सेल में कन्वर्ट हो जाते हैं और कुछ सेल जो हैं वो आगे फर्दर टू पार्ट में डिवाइड होते हैं, जिसको हम माइलॉइड स्टेम सेल और लिम्फॉइड स्टेम सेल के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। फिर आगे माइलॉइड का अलग चेन चलती है और लिम्फॉइड की अलग चेन चलती है। बात करें माइलॉइड स्टेम सेल की, तो ये आपका मेगाक्रायोब्लास्ट, प्रोइरिथ्रोब्लास्ट, माइलोब्लास्ट और मोनोब्लास्ट, ये चार पार्ट में डिवाइड होते हैं। अभी सिर्फ ओवरव्यू दे रहे हैं, इसके कई सारे स्टेप हमने बीच में स्किप कर रखे हैं। फिर अगर बात करें मेगा क्रायोब्लास्ट की, तो वो मेगा क्रायोसाइट में कन्वर्ट होता है और मेगा क्रायोसाइट फर्दर आगे जाके प्लेटलेट में कन्वर्ट हो जाता है, यानी रेड आपके ब्लड सेल्स का एक पार्ट है। उसके बाद फिर जो आपका प्रो इरिथ्रोब्लास्ट है, ये रेटिकुलोसाइट में कन्वर्ट होता है और आगे जाके इरिथ्रोसाइट में कन्वर्ट हो जाता है, जो कि आपके रेड ब्लड सेल के नाम से जाने जाते हैं। फिर आपका माइलोब्लास्ट है, जो आगे फर्दर बेसोफिल, न्यूट्रोफिल और इस्नोफिल, ये तीन टाइप के ग्रेन्युलोसाइट सेल में कन्वर्ट होता है। फिर मोनोब्लास्ट की बात करें तो ये मोनोसाइट में कन्वर्ट होता है और फर्दर आगे जाके फिर ये आगे फर्दर आपका मोनोफेजेस में कन्वर्ट हो जाता है। कौन सा? मोनोसाइट जो है। उसके बाद आ जाते हैं हम लिम्फॉइड स्टेम सेल, जो कि आपका लिम्फोब्लास्ट में कन्वर्ट होता है। ध्यान रखना, लिम्फॉइड स्टेम सेल से लिम्फोब्लास्ट के जाने के बीच में एक दो स्टेप हैं। हम मेजर मेजर स्टेप पे कहाँ कहाँ वो टर्न ले रहा है सेल कन्वर्ट होने के लिए, हम सिर्फ उस मेजर पॉइंट की बात कर रहे हैं अभी। फिर ये फर्दर दो पार्ट में डिवाइड होता है, जो कि आपका नेचुरल किलिंग सेल है, लार्ज ग्रेन्यूल लिम्फोसाइट भी कहा जाता है इसको, और स्मॉल लिम्फोसाइट्स भी कहा जाता है। ये फर्दर आगे लार्ज नेचुरल किलर सेल जो है यहीं पे एंड हो जाता है, ठीक है, ये ब्लड में ऐसे ही मूव करता है। फिर दूसरा जो आपके लिम्फोसाइट है, स्मॉल लिम्फोसाइट है, वो दो पार्ट में डिवाइड होते हैं, जो कि आपका टी लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट में कन्वर्ट होता है, ठीक है। अब टी लिम्फोसाइट एक साथ साइड में सेपरेट हो जाता है, ये एज it is आपके ब्लड में रहेगा, और बी लिम्फोसाइट जो है वो फर्दर आगे आपका प्लाज्मा सेल में कन्वर्ट होता है। तो इस तरीके से आपका जो Hematopoiesis यानी सेल का फॉर्मेशन मेजर मेजर तौर पे यहाँ आपको इस तरीके से देखने को मिलता है।
अब सेलुलर पार्ट ऑफ Hematopoiesis में हम स्टेम सेल के बारे में समझते हैं कि स्टेम सेल क्या है। अब बात करते हैं स्टेम सेल की, तो स्टेम सेल क्या है, एक तरीके से आपका गॉड फादर सेल होता है। गॉड फादर सेल इसलिए कहा जाता है इसको कि इसके अंदर इतनी एबिलिटी होती है कि ये अपने आप को मल्टीपल टाइम डेवलप कर सकता है, यानी किसी भी पार्ट के सेल में डिवाइड कर सकता है। इतना पोटेंशियल होता है इसके अंदर कि ये आपका डब्ल्यूबीसी भी बन जाएगा, आरबीसी भी बन जाएगा, प्लेटलेट भी बन जाएगा, किलर सेल भी बन जाएगा, C D four, C D eight cells में भी कन्वर्ट हो जाएगा, न्यूट्रोफिलिक सेल भी बनेगा, नॉन न्यूट्रोफिलिक सेल्स भी बन सकता है। इतनी इसके अंदर कैपेबिलिटी होती है, ठीक है। ये चेंज होता है according to our body requirement. Suppose हमारे बॉडी में प्लेटलेट की कमी हो रही है तो जो आपका स्टेम सेल है वो प्लेटलेट में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा। अगर आपकी बॉडी में इरिथ्रोसाइट की कमी हो रही है तो वो इरिथ्रोसाइट की कन्वर्जन में चला जाएगा। अगर आपके बॉडी में लिम्फोसाइट की कमी हो रही है तो लिम्फोसाइट में चला जाएगा। न्यूट्रोफिल की कमी हो रही है तो न्यूट्रोफिल में चला जाएगा। इस तरीके से मल्टीपल चेंज आपको देखने को सेल में मिलता है। ओके, अब हम स्टेम सेल के बारे में जो आपका प्रोजेनेटर स्टेम सेल है, गॉडफादर स्टेम सेल जिसको हम बोलते हैं, उसके बारे में कुछ पॉइंट वाइज समझते हैं। तो सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया कि अनलिमिटेड सेल्फ रिन्यूएबल एबिलिटी होती है, रिन्यू कर सकता है अपने आप को, ठीक है। उसके बाद डिफरेंट अनलिमिटेड डिफ्रेंशिएशन, यानी किसी भी पार्ट के सेल की ज़रूरत होती है उसमें ये कन्वर्ट हो सकता है, उसको राइज कर सकता है। बात करें कि ये किस तरीके से होता है तो आपका मैक्रो इन स्मॉल नंबर, यानी इसका जो साइज़ है वो बड़ा रहता है थोड़ा नेचुरल सेल्स के साइज़ के मुकाबले, इन साइज़ का स्टेम सेल का साइज़ जो है वो बड़ा रहेगा। रेजिस्टेंस, हाईली रेजिस्टेंस होता है कीमोथेरेपी पे। रिसाइड करें कि भाई प्राइमली इसका फ्लो यानी ब्लड के अंदर कितना फ्लो रहेगा, तो बहुत ही कम मात्रा में ये ब्लड फ्लो के अंदर प्रेजेंट होता है। ब्लड फ्लो मतलब जो आपके सेल्स हैं उसके अंदर अगर हम बात करें तो ज़्यादातर आपके तीन सेल्स देखने को मिलते हैं जो कि आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट होते हैं। ये वाले सेल फ्लो में कम रहते हैं, मतलब आपके जो ऑर्गेनल डेवलपमेंट पार्ट है वहाँ पे ज़्यादा रहेंगे, यानी ब्लड फ्लो का जो इंपॉर्टेंट काम है जो कि न्यूट्रिशन वगैरह सप्लाई कराना, और आरबीसी का जो इंपॉर्टेंट काम है वो है ऑक्सीजन सप्लाई करना, डब्ल्यूबीसी का इंपॉर्टेंट काम है वो आपकी सेल इम्यूनिटी को बरकरार रखे, इन सब चीज़ों में। तो यहाँ पे इनका रोल, ये जो रोल इंपॉर्टेंट रोल जो है ब्लड का, उसमें नहीं आता है, इनका डेवलपमेंट पार्ट पे रहता है। सरफेस एंटीजन की बात करें कि इस ब्लड सेल के ऊपर क्या सरफेस एंटीजन प्रेजेंट रहते हैं, तो सी डी थर्टी फोर जो कि आपका क्लस्टर डेफिशिएंट थर्टी फोर एंटीजन के नाम से जाना जाता है। अगर बात करें कि ये किस तरीके से दिखते हैं तो ये आपके लिम्फोसाइट सेल, स्मॉल छोटे लिम्फोसाइट सेल की तरह देखने को मिलेंगे। कौन से? स्टेम सेल की बात कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे। अगर हम माइक्रोस्कोप के अंदर देखते हैं तो इस तरीके के दिखते हैं। अगर इसकी कमी हो जाए तो क्या होगा, तो आपका एल्फेटिक एनीमिया या सर्टेन टाइप ऑफ ल्यूकीमिया देखने को आपको मिलेगा। अब बात करते हैं मल्टीपोटेंशियल स्टेम सेल यानी lympho lymphoid myeloid stem cell के बारे में। ठीक है, दो पार्ट में डिवाइडेड है आपका, जो कि लिम्फॉइड स्टेम सेल है और माइलॉइड स्टेम सेल है। लिम्फॉइड और माइलॉइड जो है ये ड्राइव हुआ है आपका टोटीपोटेंशियल स्टेम सेल से, यानी जो आपके गॉड फादर स्टेम सेल है वहाँ से। कैपेबिलिटी की बात करें तो ये एक्सटेंड कर सकता है सेल्फ रिन्यूअल, जैसे वो आपका रिन्यू हो रहा था वैसे ये भी आपका रिन्यू हो जाता है। इसके आगे भी इसके पास एक्सटेंशन डेफिशिएंट की एबिलिटी होती है, मतलब ये लिम्फॉइड में भी तीन चार सेल के पार्ट में डिवाइड हो सकता है, माइलॉइड में भी तीन चार पार्ट में डिवाइड हो सकता है। लिम्फॉइड स्टेम सेल की बात करें कि ये राइज कैसे करता है, तो कैटेगरी जो है ये डिपेंड करती है कि आपका जो मैच्योर लिम्फोसाइट है वो कितने हैं, उसके अकॉर्डिंगली ये अपने आप को कन्वर्ट करेगा। ठीक है, माइलॉइड भी सेम आपके ग्रेन्यूल्स, मोनोसाइट्स या प्लेटलेट कितने बॉडी में प्रेजेंट है, रेड ब्लड सेल कितने बॉडी में प्रेजेंट है, कितनी उसकी डिमांड है, उसके हिसाब से ये अपने आप को मॉडिफाई करते हुए ग्रो करता है। अगर बात करें लिम्फॉइड स्टेम सेल की कि भाई ये राइज में इसको हम क्या बोलते हैं, कैसे टेक्निकल वर्ड जो है हमारा, तो उसको बोलेंगे लिम्फोप्रोलाइफरेटिव। ये आपका टर्म है जो कि लिम्फॉइड स्टेम सेल की जो ग्रो राइजिंग कंडीशन है उसको बोला जाता है लिम्फोप्रोलाइफरेटिव। और मैलिग्नेंसी, जो मैग्लिनेंट सेल होते हैं यानी जो ग्रो कर रहे होते हैं, जो कि क्या है आपके लिम्फो लिम्फोसाइटिक ल्यूकीमिया के कंडीशन में आते हैं, जहां पे आपका जो सेल है लिम्फो लिम्फॉइड स्टेम सेल जो है वो ग्रो कर रहा होता है। और दूसरा कंडीशन आता है malignancy such as acute myeloid leukaemia. ठीक है, ये दो कंडीशन है बेसिकली जो आपकी सेल्यूलर डेफिशिएंसी की वजह से देखने को मिलती है या सेल्यूलर मैन्युफैक्चरिंग का अनवांटेड डेवलपमेंट देखने की वजह से दिखता है। आगे बात करते हैं प्रोजेनेटर सेल CFU यानी कॉलोनी फॉर्मिंग यूनिट्स। अब बात करते हैं सेलुलर पाथवे ऑफ Hematopoiesis के अंदर प्रोजेनेटर सेल CFU यानी कॉलोनी फॉर्मिंग यूनिट के बारे में। तो ये भी आपका क्या है, आपके ड्राइव्ड है कहाँ से, मल्टीपोटेंशियल स्टेम सेल से ड्राइव है, मतलब वहाँ से आए हुए सेल्स हैं। कैपेबिलिटी इनकी भी आपकी लिमिट जो है लिमिटेड सेल्फ रिन्यूअल, यानी एक ये स्पेसिफिक पाथ में आने के बाद वापस दूसरे पाथ में नहीं आ सकते। अब इनका जो पाथवे है वो स्पेसिफिक हो गया, मतलब एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ सेल में ही यहाँ कन्वर्ट होंगे। ठीक है, लिमिटेड डिफरेंशिएशन डिफरेंशिएशन होता है। लिमिटेड मतलब अगर मान लो ग्रेन्युलोसाइट की कन्वर्जन में चला गया तो न्यूट्रोफिल बन जाएगा, बेसोफिल बन जाएगा, इस्नोफिल बन जाएगा। ऐसा नहीं है कि लिम्फोसाइट बन जाएगा या इरिथ्रोसाइट बन जाएगा, ये पॉसिबिलिटी नहीं है। ठीक है, अगर वो इरिथ्रोसाइट की फॉर्म में गया हुआ है तो वो इरिथ्रोसाइट ही बनेगा, अगर वो न्यूट्रोफिल के फॉर्म में गया हुआ है तो न्यूट्रोफिल ही बनेगा। इस तरीके से आगे फॉर्मिंग होती है। ठीक है, बात करते हैं अब शॉर्ट फॉर्म के साथ में। CFU G E double M यानी colony forming unit, granulocyte, erythrocyte, macrophages और मेगाक्रायोसाइट। ये आपकी क्या है, सी एफ यू यूनिट है, यानी एक यूनिट के अंदर ये पार्ट में से कोई सा भी एक पार्ट सेल का बनाया जा सकता है। फिर सी एफ यू एम ई यानी कॉलोनी फॉर्मिंग यूनिट, मेगाक्रायोसाइट और इरिथ्रोसाइट, ये दो पार्ट में आपको देखने को मिलेगा टर्निंग पे। फिर same C F U G M यानी कॉलोनी फॉर्मिंग यूनिट, ग्रेन्युलोसाइट यानी मोनोसाइट आपको देखने को यहाँ पे मिलेंगे। फिर सी एफ यू जी यानी कॉलोनी फॉर्मिंग यूनिट, ग्रेन्युलोसाइट्स यानी आगे आपके फर्दर न्यूट्रोफिल, इस्नोफिल और बेसोफिल की ग्रो जो है यहाँ पे देखने को मिलेगी। रिस्पॉन्सिव की अगर बात करें कि हिमेटोपोइसिस ग्रोथ फैक्टर क्या-क्या है, तो आपका इरिथ्रोपोइटिन स्टेम सेल यानी सी एफ यू ई और G M C S F, cerebellum spinal fluid बोला जाता है इसको, ठीक है, स्टिमुलेट जो करता है। तो सी एफ यू जी एम जो है वो स्टिमुलेट होता है यहाँ पे, सी एफ यू जी जो है ये स्टिमुलेट होता है आपका। ये क्या है, स्पाइनल फ्लूइड है जो कि जॉइंट्स वगैरह में, बैकबोन में, ब्रेन को प्रोटेक्शन देने में यहाँ पे आपके, आ, काम आता है और देखने को मिलता है। अगर हम बात करें डिफ्रेंशिएशन की कि भाई ये एंटीजन्स को कैसे, सरफेस एंटीजन को, अ, कैसे रखते हैं, तो जो इनका, अ, प्रोटेक्ट, अ, प्रोटीन्स है जो कि क्या है आपका C D nineteen B lymphocyte, इस फॉर्म में ये क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएट एंटीजन्स को सरफेस को प्रोटीन प्रोवाइड कराते हैं। यहीं रोक दें, आज का लेक्चर यहीं पे हम एंड करते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको इतना पार्ट हिमेटोपोएटिक का समझ में आएगा, Hematopoiesis का आया होगा। कल हम लोग आगे फर्दर जानेंगे कि आपका सेलुलर पाथवे ऑफ Hematopoiesis के अंदर जो प्रोसेस है ब्लास्ट सेल और प्रोजेनेसिस का, वो किस तरीके से काम करता है, यानी इरिथ्रोसाइट, माइलोब्लास्ट, मोनोब्लास्ट, लिम्फोब्लास्ट, ये क्या चीज़ हैं और किस तरीके से आगे फर्दर ये डेवलप होते हैं। Keep studying, thank you.